पानाती पाता विर्म नी शिखा पदंक्समा काश्ट और उर्दू में इसका कोई भी लफ्ज या कोई भी अल्फाज इसका है नहीं जाती और जात एक बहुत पुराना सब्ध है सद्ध है बुद्ध से भी पहले का कोई चीज अगर पैदा होती है या उत्पन होती है जनम लेती है तो उसको कहते हैं कि ये इसकी जाती हो रही है मतलब जनम हो रहा है जाती हो रही है उत्पन हो रही है बर्थ हो रही है इस मायने में बुद्ध और बुद्ध के समय क्योंकि बुद्ध ने अपने जितने भी वचन बोले हैं जो बातें बताई हैं उनमें जनम लेने को जाती से ही बताया गया है जाती दुखा, जरा दुखा यानि कि जनम लेना दुख है बढ़ापा दुख है और भी बहुत सारी बातें उसमें है भारत में जो जाती है उसको इंग्लिस में काश्ट कहते है ये एक अजीब सी पिकरिया है कि जनम कैसे किसी का बुद्ध के समय से लेके और यहां तक आते आते गाली में या मान में या सम्मान में या फायदे में या नुकसान में बदल गया दरसल आप कितने भी पड़े लिखे हैं या बिलकुल भी पड़े लिखे नहीं है अगर आप ध्यान देंगे तो आप पाएंगे कि जाती जो आज के समय भारत में चलती है बनी है या बनाई है उसका कहीं भी कोई लिखित में साहित्य या परमान या कहीं कोई कथा के अंदर भी ऐसा नहीं मिलेगा ये जाती इससे छोटी है ये जाती इससे बड़ी है इस जाती में आप गुण है इस जाती में गुण है जो आज के समय किसी जाती के नाम से जो गुण या अबगुण चलते हैं वह भी आपको कहीं लिखे वे मिलेंगे नहीं कोई सिध्धान्त कोई फिनोमिना, कोई फिलोस्पी चाहती की दूर दूर तक आपको किसी साहिते किसी किताब में कहीं नहीं मिलेगी आप इसको खुब ढून लीजिए जितना आप ढून सकते हैं बहुत ज़्यादा कोई डॉक्टर अमबेटकर का मानने वाला होगा अनुयाई होगा भक्त होगा तो ओ कहेगा एन्हीलेशन कास्ट में या जो रिलिल्स है या जो और भी चीज़ें उन्होंने लिखी हैं उसमें जाती के वारे में उसका जिनेसिस उसका ओरिजन उसकी उत्पत्ति या उसका सद्धान्त वो सब बावा साब डॉक्टर अमबेटकर ने दिया है दरसल जिस भी व्यक्ति ने भारत में जाती के उपर शोध किया है या रिसर्च किया है उसने जाती के परिणाम, जाती के गुण, जाती के अबगुण इसके वारे में कहा है ठोस रूप से क्योंकि ये दिखाई देता है मगर पहली जाती कब बनी, किसने बनाई, कैसे बनी, जातिया कैसे आरंब हुई, कैसे जातिया बट गई और कैसे आज के समय बड़े जोड जोड से लोग कहते हैं कि 6,743 जातियां हैं क्योंकि अगर 6,743 जातियां आज के समय भारत में हैं तो कहीं पहली जाती बनी होगी अगर सारी चीजें आपको लिखित में, कहानियों में, किस्सों में, कथाओं में मिलती हैं तो पहली जाती, दूसरी जाती, तीसरी जाती नहीं मिलती। उससे भी बड़ा आश्यर्य और कमाल की बात यह है कि दुनिया के सारे पत्रकार, सारे टीवी एंकर, सारे विबेशना करने वाले, सारे एनलेसिस करने वाले जाती पे बहस नहीं करतें, जाती की बात नहीं और उससे भी एक बड़ी चीज ये है कि जो आपको जाती के नाम पे धकियाता है, जाती के नाम पे आपको ररियाता है, जाती के नाम पे आपको गाली गलोश करता है, वो खुद भी अपने नाम के पीछे अपने साथ एक जाती लेके घूम रहा है, वो जाती ना छोड़ रहा है ना तोड़ रहा है मगर वो चाहता है कि कोई जाती की बात ना करें अगर कोई जाती की बात करता है तो उसको जाती कि सारी जाती हवा में है कहीं कोई लिखित में नहीं है कहीं कोई सिध्धांत नहीं है कहीं कोई हेर आरकी नहीं है यानि ये भी नहीं कहीं लिखा हुआ है कि ये जाती इससे छोटी होगी या ये जाती इससे बड़ी होगी पिर सारा मामला एक रहसे में है और जितने भी विद करते हैं. जाती की उत्पत्ती पे जाती की औरजनल पे पहली जाती, दूसरी जाती, तीसरी जाती कब कैसे किस ने क्यूं कहा बनी या बनाई? कोई बात करता हुआ मिलेगा नहीं क्योंकि जाती से कुछ लोगों को फाइदा है तो वो बात क्यों करेंगे और जिन लोगों को नुकसान है वो डरे बैठे हैं कि कहीं किसी को पता चल गया कि हम इस छोटी जाती के हैं तो अब उसमें दिया हुआ है तो हमारी बात खराब हो जाएगी इसलिए ये एक रहसे में फिनोमिना है इसके रहसे को अगर आपने चे अपने आसपास के तेरी जो ये जाती है कि कहां से लेके आया कब लेके आया क्यूं लेके आया क्यूं लेके इसको घूम रहा है आज जो जाती के पीछे नाम है वो ज़्यादा पुराने नहीं है किसी की तीसरी पीड़ी अगर आप चेक करेंगे तो उसके पीछे जो आज जाती के नाम की पूँच है वो पूँच लिखित में नहीं मिलेगी किसी पुरानी किताब में जाएंगे किसी जो कालपनिक किताब है पुरान है या कोई ऐसी किताब है जिन में कहीं कोई इत्यासिक बात नहीं होती है या इत्यासिक किताबों में जाएंगे तो आपको जाती के नाम की जो आज भारत में पूश चलती है जगे जगे ऐसी नहीं मिलेगी, वो नाम ही नहीं मिलेंगे तो रहसे और भी गहरा जाता है क्या अभी की पैदाश तो नहीं है 100-200 साल की, 300 साल की इसलिए इस पे बात कीजिए, इस पे विचार कीजिए और अपने जो कमेंट्स हैं, वो कमेंट्स इस वीडियो के नीचे जरू डालिए जो भी आपके मन में आता है चाहे आपको जाती फायदा पहुचाती है तब भी चाहे जाती आपको नुकसान पहुचाती है तब भी क्योंकि जाती ultimately देश को नुकसान पहुचा रही है इसलिए देश को बचाना है तो जाती को नहीं बचाना है अगर जाती को बचाते रहेंगे तो देश नहीं बचेगा दोनों मैंसे एक चीज बचेगी या तो जाती बचेगी या देश बचेगा देश मरेगा तो जाती जिन्दा रहेगी जाती मरेगी तो देश जिन्दा रहेगी आप सभी से ये निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो आडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी भुप्री चला सकते हैं अपनी नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसर ले लेने की बिलकुल भी जरूद नहीं है आप इसको अपना मांते चलाएं क्योंकि धम सबका है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्द का है या महापुर्स का है उन्हें की ब बिच्छामी तुधं सेनं गच्छामी धन्म सरेन गच्छामी संगं सरेन गच्छामी तुधियं पी बुद्धं सेनं गच्छामी संगं सरेन गच्छामी तुधियं पी धन्मम सरेन गच्छामी संगं सरेन गच्छामी तुधियं पी बुद्धं सरेन गच्छामी तुधियं पी तंगं सरेन गच्छामी बुखियं पी संगं सर्णं कच्छामी ततियं पी बुद्धं सर्णं कच्छामी बुद्धं सर्णं कच्छामी ततियं पी संगं सर्णं कच्छामी कामेस मिच्छ चरविर्मनी सिखाप दिंग स्माधियामी कामेस मिच्छ चरविर्मनी सिखाप दंस्माधियामी कामेस मिच्छ चरविर्मनी सिखाप दिंग स्माधियामी